Let's do question number first of exercise 7A, that is triangles. Question number first is D and E are the points on the side AB and AC res- respectively. D and E are the points on the side AB and AC respectively. वो कह रहा है D और E points हैं साइड कौन कौन सी AB पर और AC पर respectively. Of a triangle ABC, ABC triangle पे सच that इस तरीके से है कि DE parallel है BC के। तो फर्स्ट पार्ट में कह रहा है if AD is equals to 3.6 centimetre, अगर AD 3.6 centimetre है, AB 10 centimetre है और AE 4.5 centimetre है, हमें EC निकालनी है और AC निकालनी है। तो चलिए करते हैं। AD दे रखी है फर्स्ट पार्ट में, AD दे रखी है हमें 3.6 सेंटीमीटर एंड AB दे रखा है हमें 10 सेंटीमीटर और थर्ड साइड कौन सी दे रखी है हमें, AE दे रखा है 4.5 सेंटीमीटर और हमें क्या क्या निकालना है, EC निकालना है और AC निकालना है, राइट। तो कैसे निकालेंगे देखिए, अकॉर्डिंग टू थेल्स Theorem, हमने थेल्स Theorem अपने इंट्रो में पढ़ी है। According to Thales theorem, Thales theorem क्या कहती है, AD, देखिए यहाँ पे अगर आप देखेंगे AD और AB दे रखी है, AD और AB दे रखी है, तो हम AD upon DB भी कर सकते हैं और चाहें तो AD upon AB भी कर सकते हैं, राइट। तो AD upon AB equals to AE upon AC। जैसे आपने इस साइड लिया है वैसे ही इस साइड लेंगे। अगर आपने AD upon DB लिया है तो यहाँ पे AE upon EC लेंगे। अगर आपने AD upon AB लिया है तो इधर भी AE upon AC लेंगे। तो यही लिया है मैंने। अब AD दे रखा है हमें 3.6 सेंटीमीटर, AB दे रखा है 10 और AE दे रखा है 4.5 और हमें AC निकालना है, राइट। जब भी कोई भी साइन नहीं होता, सिर्फ दो फिगर्स होती हैं अपॉन में और हमारा इक्वल टू साइन होता है, तो हमने सीखा हुआ है अपनी पास्ट क्लासेस में कि हम क्रॉस मल्टीप्लाई कर देते हैं। तो 3.6 की मल्टीप्लिकेशन AC में इक्वल्स टू 10 इंटू 4.5, तो AC कितना आ गया, that is 10 into 4.5 upon 3.6। अब 4.5 में भी एक डिजिट के बाद हमारा पॉइंट है और 3.6 में भी, तो कैंसिल हो गया पॉइंट से पॉइंट। अब नाइन फाइव ज़ा फोर्टी फाइव, नाइन फोर ज़ा थर्टी सिक्स, टू टू ज़ा फोर, टू फाइव ज़ा टेन, तो ये आ गया ट्वेंटी फाइव अपॉन टू और we can say that twelve point five. अब हमारा AC आ गया AC आ गया 12.5 सेंटीमीटर। अब हमें EC निकालना है, तो कैसे निकालेंगे? देखिए AC को क्या लिख सकते हैं, यहाँ साइड में लिख रही हूँ, AC को हम क्या लिख सकते हैं, AE plus EC, तो AE plus EC लिखा। अब AC हमारा आया 12.5 सेंटीमीटर, AE हमें दे रखा है 4.5 सेंटीमीटर, तो 4.5 प्लस EC हमें निकालना है। तो EC कितना आ गया, 4.5 इधर आके माइनस का हो गया, तो 12.5 में से 4.5 माइनस हो गया, तो EC आ गई हमारी 8 सेंटीमीटर। तो इसका मतलब EC है हमारी 8 सेंटीमीटर और AC कितना है हमारा 12.5 centimetre is the answer. Let's do second part now. Second part is if AB is 13.3 centimetre, अगर AB 13.3 centimetre है, AC 11.9 centimetre, AC 11.9 centimetre है और EC हमारा 5.1 है, तो हमें AD निकालना है। तो कैसे निकालेंगे, चलिए देखते हैं। सेकेंड पार्ट में कह रहा है हमें AB दे रखा है 13.3 सेंटीमीटर, AC दे रखा है 11.9 सेंटीमीटर एंड हमारा EC दे रखा है 5 पॉइंट, EC दे रखा है 5.1 सेंटीमीटर और हमें AD निकालना है। तो देखिए, तो अगर आप देखें यहाँ पे पूरा AB दे रखा है और AC दे रखा है और EC दे रखा है, राइट, और हमें AD निकालना है। तो कैसे निकालेंगे, या तो हम पहले हम AE निकाल लें तो हम डायरेक्टली AD निकाल सकते हैं। तो हमने AC कैसे बना, AE plus EC करके। हमने AC क्यों लिया, क्योंकि हमें देखिए AD निकालना है, तो AD के लिए हमें इसकी ऑपोजिट साइड पता होनी चाहिए, क्योंकि AE upon AC तभी हम लिख सकते हैं थेल्स Theorem के अकॉर्डिंग। या फिर अगर हम EC पता है और EC upon AC रखते हैं तो हमारा क्या निकल के आएगा, DB निकल के आएगा, लेकिन हमें निकालना है AD, तो हमने इसलिए पहले AE निकाल रहे हैं। तो AC था हमारा 11.9 सेंटीमीटर, AE हमें पता नहीं है और EC कितना है हमारा 5.1, तो AE कितना आ गया, AE आ गया 11.9 में से हमारा 5.1 माइनस हो गया, तो ये आया 8 पॉइंट और 11 में से 5 गया इज 6 centimetre, 6.8 centimetre आ गया। अब हम थेल्स Theorem लगाएंगे। थेल्स Theorem क्या होती थी? AD upon AB is equals to AE upon AC। यहाँ पे लिख दीजिए by Thales theorem, Thales theorem, right. अब AD हमें निकालना है, AB हमें पता है 13.3 है, AE अभी हमें हमारी निकल के आई 6.8 और AC कितनी थी 11.9। अब हम क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो AD कितना आ गया, AD आ गया 13.3 इंटू 6.8 अपॉन 11.9। तो देखिए एक पॉइंट से एक पॉइंट कैंसिल हो गया और इस पॉइंट को हटा के नीचे 10 लग गया। अब कैंसिल करके देखते हैं किससे जाएगा। देखिए ये अगर देखें तो 7 से जा रहा है, सेवन वन ज़ा सेवन, फोर्टी नाइन, सेवन सेवन ज़ा फोर्टी नाइन। और अगर ये देखें सेवन वन ज़ा सेवन, थ्री प्लस थ्री, यस दोनों 7 से जा रहे हैं, तो सेवन वन ज़ा सेवन, सेवन सेवन ज़ा फोर्टी नाइन, सेवन वन ज़ा सेवन, सेवन नाइन ज़ा सिक्सटी थ्री, राइट। अब आगे देखते हैं, ये देखिए 68 और 17 एक ही टेबल में आता है, सेवनटीन वन ज़ा सेवनटीन, सेवनटीन फोर ज़ा, अब देखिए टू फाइव ज़ा टेन, टू टू ज़ा फोर, तो नाइनटीन टू ज़ा is thirty eight upon five आ गया। और we can say that A D कितना आ गया हमारा, सेवन फाइव सेवन ज़ा thirty five, thirty six, thirty seven, thirty eight point six centimetre. तो इसका मतलब हमारी AD कितनी आ गई, 7.6 centimetre is the answer. Let's do third part now. Third part is if AD upon DB, AD upon DB है फोर अपॉन सेवन और AC है 6.6, तो हमें AE निकालनी है। तो कैसे करेंगे, देखिए थर्ड पार्ट, थर्ड पार्ट में हमारे को दे रहा है वो AD upon DB कह रहा है फोर अपॉन सेवन है, राइट। और AC कितनी है हमारी 6.6 सेंटीमीटर है और हमें AE निकालनी है, राइट। तो कैसे निकालेंगे, अगर AD 4 है तो DB हमारा 7 सेंटीमीटर है। देखिए AD इसका मतलब क्या है, 4 सेंटीमीटर है और DB हमारा 7 सेंटीमीटर है, राइट। तो हमारा AB कितना आ गया, AB आ गया किस किस को मिला के बना है, AD और DB को मिला के, तो that means 4 plus 7, तो इसका मतलब ये हो गया 11 सेंटीमीटर, राइट। अब हम बाय थेल्स Theorem इसको सॉल्व करते हैं। थेल्स Theorem, थेल्स Theorem क्या कहती है, हमें AE निकालना है, राइट। तो हम ये कह सकते हैं AD upon AB is equals to A E upon A C. तो ए डी अब कितना था 4 और ए बी आया हमारा 11 इक्वल्स टू ए ई हमें निकालना है और ए सी हमारा है 6.6। तो अब क्या कितना आएगा, देखिए इस साइड ही कर रही हूँ, तो ए ई की मल्टीप्लाई 11 में इक्वल्स टू 4 इंटू 6.6। तो ए ई कितना आ गया 4 इंटू 6.6 अपॉन 11, पॉइंट हटाया नीचे 0 लग गया। अब 11 वन ज़ा 11, 11 सिक्स ज़ा 66, अब 2 टू ज़ा 4, 2 फाइव ज़ा 10, तो ये कितना आ गया 6 टू ज़ा 12 अपॉन 5, तो ए ई कितना आ गया 5 टू ज़ा 10.4 सेंटीमीटर। तो इसका मतलब हमारा ए ई कितना आ गया 2.4 centimetre is the answer. Let's do fourth part now. Fourth part is if AD upon AB is 8 upon 15, AD upon AB है हमारा 8 अपॉन 15। इसका मतलब हमेशा ध्यान रखिएगा कि AD upon AB, AD है ऊपर वाली टर्म और AB है नीचे वाली टर्म, और EC है 3.5 सेंटीमीटर एंड फाइंड AE, और EC दे रखी है हमें 3.5, हमें AE निकालनी है। तो कैसे करेंगे चलिए देखते हैं। फोर्थ पार्ट में कह रहा है हमारा AD upon AB कह रहा है हमें 8 अपॉन 15, EC कह रहा है हमें 3.5 सेंटीमीटर, और हमें क्या निकालना था, हमें निकालना था AE, और हमें AE निकालना था। तो कैसे निकालेंगे देखिए, AD upon AB दे रखा है, AD upon AB, और हमें EC दे रखा है, लेकिन हमें AE चाहिए क्योंकि हमें AD से निकालना है, AD given है। तो अगर मैं यहाँ से DB निकालूं तो मैं यहाँ से EC निकाल सकती हूँ। तो मैंने क्या किया, AB कैसे बनता है, AB बनेगा AD plus DB, right. अब AB इसका मतलब AD है 8 सेंटीमीटर और AB है 15 सेंटीमीटर, तो AB है हमारा 15 और AD है 8 प्लस DB, तो DB कितना आ गया हमारा 15 में से 8 उधर जाके माइनस का हो गया, that is 7 centimetre आ गया, राइट। अब हम इसको क्या लिख सकते हैं थेल्स Theorem के अकॉर्डिंग, बाय थेल्स Theorem. Thales theorem में ये कोई ज़रूरी नहीं है A D upon A B ही लिखें, D B upon A B भी लिख सकते हैं। तो मैंने लिखा D B upon A B equals to, अब हमने यहाँ डी बी ली है तो यहाँ पे भी क्या लेंगे, E C, E C upon A C. तो डी बी कितनी आई है हमारी, डी बी आई है सेवन और ए बी कितनी थी फिफ्टीन, तो seven upon fifteen equals to E C हमें कितनी दे रखी है थ्री पॉइंट फाइव और ए ई और ए सी हमें पता नहीं है तो ए सी निकाल लेंगे हम इससे। तो ये कितना आ गया, क्रॉस मल्टीप्लाई हुआ तो ए सी कितना आ गया, ए सी की मल्टीप्लाई सेवन में इक्वल्स टू थ्री पॉइंट फाइव into fifteen, तो ए सी कितना आ गया, ए सी आ गया three point five into fifteen upon seven, तो ये आ गया, पॉइंट हटाया नीचे टेन लग गया, सेवन वन ज़ा सेवन, सेवन फाइव ज़ा थर्टी फाइव, फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव टू ज़ा टेन, तो ये आ गया फिफ्टीन अपॉन टू कहें या सेवन पॉइंट फाइव सेंटीमीटर कहें, बात एक ही है। अब हम ए सी कैसे बनाएंगे, देखिए ए ई को ई सी से ऐड करेंगे तो ए सी बन जाएगी, तो ए ई प्लस ई सी, तो ये कितना आया, ए सी आई हमारी सेवन पॉइंट फाइव और हमें क्या दे रखा था, ई सी दे रखी थी थ्री पॉइंट फाइव, तो ए ई हमें निकालनी है और ई सी दे रखी थी थ्री पॉइंट फाइव, तो ए ई कितनी आ गई थ्री पॉइंट फाइव, उधर जाके माइनस का हो गया तो माइनस थ्री पॉइंट फाइव, तो ए ई आ गई हमारी four, that means four centimetre is our answer.